नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल में आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है Cordova पब्लिकेशन वालों की बुक है सुप्रभातम् संस्कृत Class 7 के स्टूडेंट के लिए चैप्टर 1 प्रस्तुत करने जा रही हूँ। क्लास 8 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर 1 अपलोड कर चुकी हूँ। अगर उन्हें चैप्टर 2 चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Class 7 के स्टूडेंट के लिए चैप्टर 1 है अहं वृक्षः अस्मि, मैं वृक्ष हूँ। ये संवाद के रूप में है जिसमें लट लकार लरिट लकार के वाक्य होंगे, यानी कि प्रेजेंट टेंस और फ्यूचर टेंस दोनों के लकारों का प्रयोग यहाँ पर आपको मिलेगा। ओके, लट लकार यानी कि वर्तमान काल जिसे आप प्रेजेंट टेंस कहते हैं, लरिट लकार यानी कि भविष्यत काल यानी कि फ्यूचर टेंस। तो आप आगे देखेंगे लट लकार की धातु अगर आपको दिखाई जाए, पठती पठता पठंती, पठसी पठता पठत, पठामी पठावे पठामा, कोई भी धातु लट लकार में आ जाए तो उसको इस प्रकार से आपको लिखना है। और लरिट लकार में पठिष्यति पठिष्यत पठिष्यन्ति, पठिष्यसि पठिष्यत पठिष्यत, पठिष्यामि पठिष्यावै पठिष्यामि। अब देखते हैं आपको इसका अनुवाद कैसे करना है। वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेनेशन सुन लीजिए। अहं वृक्षः अस्मि, मैं वृक्ष हूँ। सर्वज्ञ और ज्ञायक दो बच्चे हैं जिनमें संवाद चल रहा है। सर्वज्ञ कह रहा है, हे ज्ञायक त्वं कुत्र गच्छसि, हे ज्ञायक तुम कहाँ जा रहे हो। ज्ञायक कह रहा है, अहं वृक्षारोपणार्थम उद्यानम गच्छामि, मैं वृक्षारोपण के लिए उद्यान जा रहा हूँ। सर्वज्ञ कह रहा है, अहम अपि तवया सह चलामि, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। उद्याने वृक्षारोपणम कुरुत, उद्यान में वृक्षारोपण करते हुए। सर्वज्ञ वसुधायाम अंकुरेन वृक्ष कथम भविष्यति, वसुधायाम यानी कि पृथ्वी में, अंकुरेन अंकुर से, वृक्ष वृक्ष, कथम कैसे, भविष्यति होगा, पृथ्वी में अंकुर से वृक्ष कैसे होगा। ज्ञायक कह रहा है, इमं प्रश्न वृक्ष में पृच्छावै, इमं मतलब यह प्रश्न, वृक्ष में वृक्ष से ही पृच्छावै पूछते हैं। सर्वज्ञ, सर्वज्ञ कह रहा है, वृक्ष अपि वदति किम, वृक्ष भी बोलते हैं क्या। ज्ञायक कह रहा है, आम हाँ, वृक्ष वृक्ष अपि जीव अस्ति, वृक्ष भी जीव है। अद्य वयं वृक्षस्य आत्मकथां शृणुमः, आज हम सब वृक्ष की आत्मकथा सुनते हैं। अहं वृक्षः अस्मि, मैं वृक्ष हूँ। मम जन्म वसुधाया गर्भे बीजात अंकुरस्य रूपेण भवति। मम जन्म मेरा जन्म, वसुधाया पृथ्वी के, गर्भे गर्भ में, बीजात बीज से, अंकुरस्य अंकुर के रूप में, अंकुरस्य रूपेण अंकुर के रूप में, भवती होता है। मेरा जन्म पृथ्वी के गर्भ में बीज से अंकुर के रूप में होता है। क्रमशः द्वे पत्रे, क्रम से यानी कि क्रमशः सीक्वेंस की अगर बात करें, सीक्वेंस में दो पत्ते, अनेकानि पत्रानि अनेक पत्ते, ततश्च फलानि अपि आगच्छन्ति उसके बाद फल भी आते हैं। मम हृदय मेरे हृदय में, अनेके खगाः वसन्ति अनेक पक्षी रहते हैं। पत्राणां छायायां जनाः शीतलताम् अनुभवन्ति, पत्तों की छाया में लोग शीतलता का अनुभव करते हैं। जनाः बहुवचन है बच्चों, पत्तों की छाया में अनेक लोग शीतलता का अनुभव करते हैं। मम फलानि मनुष्य खगा च खादन्ति, मेरे फल मनुष्य और पक्षी खाते हैं।
यदा अहम वृद्ध भविष्य भविष्यामि, जब मैं वृद्ध हो जाऊंगा, तदा मम देह जीर्ण भविष्यति, तब मेरा शरीर क्या हो जाएगा? शुष्क हो जाएगा, जीर्ण हो जाएगा। मम शरीरे, मेरे शरीर पर नवीनानि पत्राणि नागमिष्यन्ति, नए पत्ते नहीं आएंगे, फलानि न फलिष्यन्ति, फल नहीं फलेंगे। जनाः खगाः च मम पार्श्वे नागमिष्यन्ति, मनुष्य और पक्षी, खगा होते पक्षी, मम पार्श्वे मेरे समीप, ना आगमिष्यन्ति नहीं आएंगे। काष्ठिक है लकड़हारा, मम छेदनम करिष्यति मुझे काटेगा। काष्ठेन विविधा उपस्कारा भविष्यन्ति स्म, कहता काष्ठेन विविधा लकड़ी से, विविधा अनेक प्रकार के, उपस्कारा लकड़ी के समान बनाए जाएंगे। मम जीवनम परोपकाराय अस्ति, मेरा जीवन परोपकार के लिए है, इसलिए अतः मम विषय उक्तम च, इसलिए मेरे विषय में कहा गया है, परोपकाराय फलंती वृक्षा, परोपकार के लिए वृक्ष फलते हैं। परोपकाराय वहंती नद्य, परोपकार हेतु नदियां बहती हैं। परोपकाराय दुहंती गाओ, परोपकार के लिए गाओ दूध देती है, गाय होती है ना, गाय दूध देती है। परोपकार्थ मिदम शरीरम, और परोपकार के लिए ही ये मेरा शरीर है। तो यहाँ पर आपका वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेनेशन होता है फिनिश। I hope class 7 के स्टूडेंट को अनुवाद अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए, ये है शब्दार्थ। उसके बाद आपकी एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन है, choose the correct answer from the option given below. पृथ्वी पर पेड़ किससे पैदा होते हैं बच्चों? तो आप सबको पता है बीज से। पेड़ क्या है? जीव। पक्षी अपना घोंसला कहाँ बनाते हैं? पेड़ की कोटर में। उपस्कारा का शब्द का अर्थ क्या है? लकड़ी के सामान। उसके बाद आपको सारे ये चेंजेस जो सेंटेंस करने हैं वो अकॉर्डिंग टू ब्रैकेट में जो आपको इंस्ट्रक्शन दी है उसके अकॉर्डिंग। अगर लट लकार है तो आप देखेंगे अलिखताम कहाँ लिखा जाता है। अगर आप अपना लंग लकार का कोई भी एक एग्जाम्पल निकालेंगे ना, अलिखत अलिखताम अलिखन, तो आपको पता चल जाएगा कि ये कहाँ लिखा जाता है, प्रथम पुरुष के प्रथम पुरुष के द्विवचन में। तो उसी तरह लिखती लिखता लिखंती, लिखता वर्ड आता है प्रथम पुरुष के द्विवचन में, तो तौ लेखम ना लिखता है, वे दोनों लेख नहीं लिखते हैं। तुम सब गेंद से खेल खेलोगे, लरिट लकार, तुम सब गेंद से खेलोगे। क्रीडिष्यत, तुम फल खाते हो, खादसी, लट लकार में बदलना था। तो हम जलम, तुम जल पीते हो, पिबसी, ओके, लट लकार में। संस्कृत में उत्तर देना, वृक्ष का धर्म क्या है? परोपकार करना, ठीक है, परोपकार है, आंसर हो गया। आप पूरी लाइन लिख सकते हैं, वृक्ष से धर्म है परोपकार है अस्ति। अंकुर किससे होता है? बीज से, तो बीजात लिख लेंगे, अंकुर है बीजात भवती। वृक्ष से फल, वृक्ष से फल क्या, वृक्ष के फल क्या खाते हैं? तो वृक्ष के फल कौन खाता है, सॉरी, तो वृक्ष के फल मनुष्य और पक्षी खाते हैं। परोपकार परोपकाराय का वहंती, परोपकार के लिए क्या बहता है? नदियां बहती हैं। उसके बाद स्तंभों का मेल करके सार्थक वाक्य बनाने थे, वो आपको बना के दे दिए गए हैं, यानी कि करेक्ट वर्ब लगाई गई है, कर्म लगाया गया है, सब्जेक्ट लगाया गया है। जैसे दामोदर कर्ता हो गया, पुस्तकानी क्या हो गया, कर्म हो गया, अपठत क्रिया हो गई, दामोदर पुस्तकें पढ़ता है, या दामोदर ने पुस्तकें पढ़ी। मैं दूरदर्शन देखूंगा, अहम दूरदर्शन द्रक्ष्यामि, भवन्तः फलानि खदन्तु, आप फल खाते हो, खाओ, आज्ञावाचक है। बालिका, बालिके मालाम गुंफता है, माला जो है गूंथती है। हम पाटलिपुत्र जाएंगे, हम सब पाटलिपुत्र जाएंगे। तो ये मेल करके सार्थक वाक्य बना दिए। संस्कृत भाषा में अनुवाद है। सूरज पूर्व दिशा में उदय होता है, सूर्य, तो सूर्य पूर्व दिशायाम उदेति। दो तोते पेड़ पर बैठे हैं, शुकौ वृक्षे तिष्ठते। सिद्धिका कल विद्यालय जाएगी, सिद्धिका श्वः विद्यालयं गमिष्यति। अध्यापक कक्षा में प्रवेश कर रहे हैं, अध्यापका ज्यादा है क्योंकि है के पीछे बहुवचन बिंदी है, अध्यापकाः कक्षायां प्रविशन्ति। ओके, ये सेकंड वाला ऑप्शन जो ब्रैकेट में लिखा है वो भी हो सकता है। निर्देशानुसार धातु रूप लिखने हैं बच्चों। पठ धातु है जिसका एग्जाम्पल लरिट लकार में आपको दे रखा है, अस का उसी प्रकार से आपको लंग लकार में देना है। तो प्रथम पुरुष आप निकाल के देख लेना जहां धातुएं दी है। आसीत आस्थाम आसन, स्था धातु है मध्यम पुरुष, तिष्ठसी तिष्ठता तिष्ठत, पा लरिट लकार पास्यति पास्यता पास्यंती। सेवन क्वेश्चन में आपको सिलेक्ट करनी है वर्ब जो यूज की गई है फ्यूचर टेंस में, यानी कि लरिट लकार में, तो मैंने अंडरलाइन कर दिए हैं वर्ड्स, आप देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर एट में आपको बताना था नीचे लिखे विकल्पों से सही उत्तर चुनने हैं, तो ये सारे उत्तर ही सही हैं बच्चों। ओके, रचनात्मक अभ्यास में look at the picture make sentence as directed. बालक क्रीडति, तो उसके अकॉर्डिंग आपको सेंटेंस बना दिया बालकौ क्रीडते। ओके, और उसके आगे मैंने लिख दिया बालकौ क्रीडिशत है, यानी कि नीचे वाले का एग्जाम्पल ऊपर लिख दिया, वो नीचे मैंने दोबारा लिख दिया था। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट चैप्टर होता है कंप्लीट। अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो शेयर करना और चैप्टर टू जब भी चाहिए होगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख देना। ये रिटर्न अनुवाद आपको दे दिया ताकि कोई भी गलती आप कॉपी में कर ना पाए। ओके स्टूडेंट्स, जल्दी मिलते हैं आपको आपके नए चैप्टर के साथ। टिल then पढ़िए मन लगाकर अच्छे से और समझिए पाठ को और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Good bye everyone.